Indian National Congress District president Kathua Mr Pankaj Dogra ने दूर दराज इलाका बनी का दौरा किया।
श्री राहुल गांधी जिंदाबाद। श्रीमती सोनिया गांधी जिंदाबाद। श्रीमती प्रियंका गांधी जिंदाबाद। श्री पंकज डोगरा जी जिंदाबाद। श्री पंकज डोगरा जी जिंदाबाद।
पंकज डोगरा जी आगे बढ़ो।
हम तुम्हारे साथ हैं। श्रीमती रजनी पाटिल जी जिंदाबाद। श्रीमती रजनी पाटिल जी जिंदाबाद। आओ चले कांग्रेस के साथ। मिलकर बदले प्रदेश के हालात। आओ चले कांग्रेस के साथ। मिलकर बदले प्रदेश के हालात। आओ चले कांग्रेस के साथ। मिलकर बदले प्रदेश के हालात। आओ चले कांग्रेस के साथ।
मिलकर बदले प्रदेश के हालात।
इंडियन नेशनल कांग्रेस इंडियन नेशनल कांग्रेस
जिंदाबाद। जिंदाबाद। मैडम सोनिया गांधी जी रमन भल्ला जी पंकज डोगरा जी आगे बढ़ो।
जिंदाबाद। जिंदाबाद। हम तुम्हारे साथ हैं।
पंकज डोगरा जी आगे बढ़ो।
हम तुम्हारे साथ हैं।
ठाकुर जी
जिंदाबाद।
जानना चाहेंगे सर विजिट के बारे में, क्योंकि लगातार यह आपकी दूसरी विजिट है।
विजिट को लेकर आज हमारा विशेष मकसद है कि यहाँ मेंबरशिप ड्राइव जो राष्ट्रीय स्तर पर इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से चल रही है और पूरे प्रदेश में हमारे प्रदेश अध्यक्ष गुलाम अहमद मीर जी के नेतृत्व में और जिला कांग्रेस कमेटी भी हर ब्लॉक में जाके, हर असेंबली सेगमेंट में जाके वहाँ के स्थानीय लोगों को इन्वॉल्व करके, स्थानीय लीडरशिप को इन्वॉल्व करके मेंबरशिप कर रही है। और हम हर बूथ पे जाके अपने डेलीगेट वहाँ पे बनाएंगे, एक्टिव मेंबर बनाएंगे, ताकि आने वाले असेंबली चुनावों में कांग्रेस बेहतर प्रदर्शन कर सके। और इसी सिलसिले में आज यहाँ पर मैडम काजल राजपूत जी ने यहाँ एक प्रोग्राम रखा हुआ था मेंबरशिप को लेके। ऐसे हमारे जो बाकी ब्लॉक हैं, डुगन ब्लॉक है या डुगैन ब्लॉक है या लोहाई मल्हार है, वहाँ पे भी जाके ये मेंबरशिप ड्राइव ऐसे रहेगी और लोगों को वापस कांग्रेस की तरफ खींचा जाएगा। जो लोग एक धार्मिक उन्माद में उस तरफ भटक गए थे उस लहर में, और जो आपने देखा पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के बाद इस प्रदेश का जो हाल इस भारतीय जनता पार्टी ने किया और विशेषकर युवाओं के साथ जो धक्का ये पार्टी कर रही है, स्थानीय लोगों को कोई रोज़गार नहीं है, लोग बेरोज़गार हुए हैं, वही मुद्दा बना के हम युवाओं को, महिलाओं को, सबको कांग्रेस पार्टी की तरफ से एक ये न्योता दे रहे हैं कि कांग्रेस का मेंबरशिप बने। और हम स्थानीय लोगों को भी ये कहना चाहते हैं कि जब एक्टिव मेंबर या डेलीगेट बनेंगे तो ब्लॉक स्तर पर हमारा प्रदेश स्तर में भी डेलीगेट जाएगा और वही लोग फिर आने वाले दिनों में प्रदेश कांग्रेस कमेटी में, जिला कांग्रेस कमेटी में, जब ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के हम डेमोक्रेटिक तरीके से चुनाव आएंगे, नए ब्लॉक प्रेसिडेंट आपको दिखेंगे, नई कमेटियां तश्कील होंगी। तो उसी को चलते हुए ये हमारे मैडम सोनिया गांधी जी और हमारे इंचार्ज हैं मैडम रजनी पाटिल जी जो स्टेट की, और गुलाम अहमद मीर जी और रमन भल्ला जी, हम सब लोग यहाँ पे बनी में बिल्कुल आप कह लीजिए कि ग्रास रूट लेवल से मेंबरशिप कर रहे हैं। और आने वाले दिनों में मार्च में जैसे साथियों से डिसाइड हुआ है, यहाँ हम गुलाम अहमद मीर जी और रमन भल्ला जी को भी मार्च महीने में बनी में ला रहे हैं, ताकि यहाँ के लोगों की जो दुख तकलीफ़ है उसको हम पूरे तौर तरीके से पूरे उजागर कर सकें। लोगों की जो बुनियादी यहाँ पर दिक्कतें जो यहाँ पे आ रही हैं, चाहे वो रोज़गार को लेकर देखें, चाहे वो एनएचपीसी का मामला हो या दूसरे जो प्राइवेट रोड्स के लोग जो काम कर रहे हैं, स्थानीय लोगों को वंचित रखकर बाहर के लोगों को यहाँ पे बुला रहे हैं और जो रेशो जो बताई गई थी कि स्थानीय लोगों को रोज़गार मिलेगा, उनके साथ जो नाइंसाफ़ी हो रही है और जो खासकर एक कानून जो पंचायतों में उन्होंने नया बनाए उसके विरोध के लिए हम सब लोग जागरूक करेंगे, अवाम को भी करेंगे और आने वाले दिनों में इसको एक बड़े आंदोलन के रूप में प्रेरित करेंगे।
सर, जैसे हम देखते आए थे कि डेकेड पहले, 10 साल पहले ये नारा था बीजेपी का कि मिशन 44 और इस बार मिशन 50 है और कितना बहुत बड़ा दंगल चुनाव का होने जा रहा है, क्योंकि स्टेट से यूटी और फिर एब्रोगेशन, डाइल्यूशन कह सकते हैं 370 का, और उसके बाद जो है वो बहुत सारे रद्दोबदल और पॉलिटिशियन जो आपस में इन्होंने एक्सचेंज किया है, चाहे वो माइट से है या प्रेशर से है, जो भी है, तो आप क्या क्या स्टैंड है सर इस बीच?
देखो, युवाओं को बरगला के पिछले चुनावों में उनको रोज़गार के वायदे दिखा के, रोज़गार के लुभावने सपने दिखा के, लोगों को ये बता के कि आपको स्थानीय स्तर पर रोज़गार मिलेंगे या बाहर से जो कोई लोग आएंगे यहाँ वो इंडस्ट्रीज़ लगेंगी और आपके स्थानीय लोगों को मौका मिलेगा, ऐसा कोई भी उन लोगों ने जो कहा था। और ख़ासकर उन्होंने कहा था कि हम हिंदू चीफ मिनिस्टर यहाँ पे देंगे। 25 लोग यहाँ से बने और जाके वो पहले दिन ही जाके पीडीपी की गोद में बैठ गए। तो ऐसी जुमलेबाजी में कोई यकीन नहीं करने वाले हैं और इस हिंदू क्षेत्र में एक भी कोई कांग्रेस का एमएलए नहीं बना होगा, ये आपको बखूबी से याद होगा। और सब लोगों के साथ इन लोगों ने जो नाइंसाफ़ी की, झूठ बोला, जो बरगलाया लोगों का, लोग सचेत हो गए हैं, लोग जागरूक हो चुके हैं। विशेषकर जब से इस स्टेटहुड को जो हमारी रियासत थी, जिसको विशेष रियायतें थी, विशेष सुविधाएँ थी, ये लोग कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज़ के साथ हमें जो सुविधा मिली थी, जो कॉन्स्टिट्यूशन को इन्होंने तोड़ा मरोड़ा और हम लोगों को एक किस्म से हमारा गला ही काट दिया है, क्योंकि लद्दाख को हमसे ये छीन के ले गए और उसके बाद स्टेटहुड हमसे छीन लिया गया। तो ये नाइंसाफ़ी अब कोई बर्दाश्त नहीं करेगा। ये 45 को आप कह रहे थे तो 4 और 5 दोनों को गुणा के आप जमा करके 9 बनते हैं, ये 9 भी ले जाएंगे तो बहुत बड़ी बात होगी।
डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से या स्टेट डिवीज़न से ही काम शुरू करते हैं सर, आपने तो उल्टी गिनती शुरू की है 100 से, क्योंकि लास्ट जुरिस्डिक्शन से शुरू कर रहे हैं आप, क्या बताएंगे?
हमारे पंडित मंगत राम जी यहाँ पे जब एमएलए थे तो उस समय भी उनका पूरा फोकस बनी पे रहता था। उसके बाद लीडर आए, कोई कमी रह गई होगी या अपने उसमें मशगूल रहे, लेकिन आप देखेंगे कि मुझे लग रहा है कि हमारे यहाँ इतनी लीडरशिप मजबूत है और ख़ासकर हमारे पास बुज़ुर्ग यहाँ पे जो ऐसे हैं जो अभी भी ये सेकुलरिज्म है, सोशलिज्म है, डेमोक्रेसी में यकीन रखते हैं, जिन्होंने इलाके में भाईचारे को अभी मजबूत रखा है। हालांकि बीजेपी समय समय पर साजिशें करती रहती है कि हम कैसे इनका भाईचारा तोड़ें, कैसे हम इसका अलाइनेशन करें, कैसे हम वोट को डिवाइड करें, डिवीज़न करें, तो उससे ये लोगों को सावधान भी करते हैं। और हमारे पास जो नई युवा लीडरशिप है, और विशेषकर आपने देखा होगा पिछले डीडीसी चुनाव में सब लोगों ने काजल राजपूत जी का साथ दिया और ऐसे मैं सुन रहा था कि कैसे ऐन मौके पे जब वोट पड़ रहे थे तो उस समय कैसे उन्होंने कोशिश किया लोगों को बरगलाने का, लेकिन काठ की हांडी जो है ये रोज़ रोज़ नहीं चढ़ेगी और हमें पूरी उम्मीद है कि हमारी यंगर जो लीडरशिप यहाँ पे है आने वाले दिनों में अच्छा रिजल्ट भी देगी और स्थानीय लोगों को प्रमोट करने के लिए, स्थानीय युवाओं को प्रमोट करने के लिए, स्थानीय नौजवानों को आगे मौके देने के लिए मैं सभी अवाम से अपील करता हूँ कि आपके जो नौजवान हैं यहाँ पे, आपके जो पॉलिटिशियन यहाँ पे हैं वो इतने सक्षम हैं कि खुद इस अपने इलाके की रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं। और एक मैं एक अहम बात बता दूँ आप लोगों से भी और मैं खासकर अवाम से अपील करना चाहूँगा कि ये रिटायर्ड या जिन लोगों जो गवर्नमेंट के सर्वेंट हैं, जो 20 20 25 25 साल 30 30 साल पहले तो नौकरियां करते हैं, फिर जहाँ नौकरी के साल दो साल बचे होते हैं तो उस समय इस्तीफ़ा दे के आ जाते हैं, पेंशन एक एमएलए की लगवा लेते हैं और एक सरकारी मुलाजमत की पेंशन उनको लगी रहती है। ऐसे लोगों से बाज आएँ जो लोग इस समय फील्ड में कर रहे हैं, कोरोना काल में काम कर रहे हैं, जो इस इस समय यहाँ से मरीज को kathua पहुँचाना हो, जम्मू पहुँचाना हो, या आपके कोई जो कार्डों की जैसे बता रहे थे, कोई श्रम कार्ड बन रहे हैं, कोई दूसरे कार्ड बन रहे हैं, कोई प्रधानमंत्री के फ़ोटो के कार्ड बन रहे हैं, ऐसे कार्डों में जो आप लोगों का सहयोग करते हैं, हालांकि उनका मूल्य नहीं होता लेकिन फिर भी वो लगे रहते हैं अवाम की सेवा में, कहीं राशन कार्ड बना रहे हैं, कहीं ड्राइविंग लाइसेंस बना रहे हैं, जो लोग ग्राउंड का काम कर रहे हैं तो उन लोगों के साथ हम यहाँ खड़े हैं और हम चाहते हैं कि वही लोग रिप्रेजेंटेशन करें अपने इलाके के साथ और इलाके के लोगों को भी जागरूक होना चाहिए कि हमारे नौजवान आगे निकलेंगे तो यही मुकाबला कर सकते हैं, चाहे हमें जम्मू में करना हो, कश्मीर के साथ करना हो या दिल्ली के साथ करना हो। तो मैं एक आपने बात पूछी थी, आपने दूर दराज क्षेत्र से क्यों शुरू करते हैं, क्योंकि मैं भी एक पहाड़ी हूँ तो मुझे पता है कि पहाड़ से ही हवा नीचे जाती है, कभी हमने नीचे से ऊपर की तरफ पहाड़ हवा आती नहीं देखी है। तो हवा इधर से ही नीचे जाएगी और कांग्रेस की लहर यहीं से उठेगी और नीचे मैदानों तक जाएगी और अर्बन इलाके में भी जाएगी और हम सब लोग आने वाले दिनों में कांग्रेस की सरकार बनाएंगे।
सर, आखिर प्रमोशन पे इतना पैसा लग रहा है, क्या वही पैसा डाइवर्ट होके आप अपोजिशन वाले उस पर आवाज़ नहीं उठाते हैं सर?
यहाँ हम आवाज़ उठा रहे हैं, ठाकुर दास जी बताएंगे, शुकुद्दीन जी बताएंगे, जब स्कूलों में ये होते तो हम सब लोगों के बाजुओं पे यहाँ दो दो तीन तीन निशान आपको देखेंगे, वो हमारे बाजू पे हमारे निशान है। अगर इस समय वो टीके होते तो शायद यहाँ मोदी, मोदी का फोटो आपको दिखता। तो ऐसे लोगों से बाज आएँ, हमारे घरों में जो टीके लगे हैं वो कांग्रेस सरकार की देन है। आज भी कोई देखेगा, बाजू खोलेगा तो बस उसको वो टीके नजर आएंगे। उस समय हमने कोई फोटो नहीं लगवाया, कोई हमने कोई, कोई हमने इंडियन नेशनल कांग्रेस नहीं लिखा।
तो सर इकोनॉमिक डेफिसिट हो सकता है कंट्री में जैसे प्रमोशन पे पैसा लग रहा है।
नहीं, आप देखिए ना, अब आपने लखनपुर क्रॉस करते हैं, वहाँ भी आजकल कोरोना में जब तक वो प्रधानमंत्री का फोटो नहीं दिखाएंगे आपको आने नहीं देंगे। तो इस समय वो बिल्कुल एक नादरशाही, तुगल, तुगलकशाही जो कहते जो लोगों को बदनाम करने के लिए कहते हैं वो खुद ही चला रहे हैं। हिटलरशाही चल रही है, उल्टा दौर चल रहा है, उनके उल्टी गिनती उन लोगों की शुरू हुई है। हम अपना समय बर्बाद मत करें। इस मुल्क को नरसिंह राव जी ने और मनमोहन सिंह जी ने जो मुल्क को खड़ा किया, मुल्क को आगे बढ़ाया सोनिया जी के नेतृत्व में, ये जितने भी आपने देखा होगा मल्टीनेशनल्स यहाँ हिंदुस्तान में आई और हम लोगों ने अगर एफडीआई भी यहाँ पे लाई तो बड़ी ग्रेजुअली लाई। और आज आप देखें जीएसटी का धक्का है, लोगों की लूट हो रही है। जीएसटी कहाँ लोग यहाँ स्थानीय व्यापारी यहाँ फॉर्म भरेगा, कैसे उसको एग्जीक्यूट करेगा, और लूटने का एक धंधा इन लोगों ने बना रखा है। फर्जी बाड़ा चल रहा है इन, इन लोगों का।
तो सर क्या ऐसा माइंडसेट बन चुका है इंडिया में जो मासेज हैं, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ द पीपल जो है लोअर मिडिल क्लास है, उतने पढ़े लिखे भी नहीं है, तो क्या ये ऐसा माइंडसेट बन चुका है क्योंकि कैपिटलिस्ट कारपोरेट्स जो हैं वही इलेक्शन जीतेंगे, वो माल पानी खर्च करके तो गरीबों को जो है आगे नहीं बढ़ने दिया जाएगा, क्या बताएंगे?
तो उस फ़र्ज़ नहीं, हम लोग अगर घर घर घूम रहे हैं, अगर आप पहाड़ों में जा रहे हैं, गाँव में जा रहे हैं, तो वही जो प्रोपोगंडा उन्होंने अंबानी अडानी का जो रखा हुआ है, उसी के खिलाफ हम लोग जा रहे हैं। उनके पास साधन है, संसाधन है कि जितने आप ये, आ, ये, ये आईटी सेल के उनकी जो टीमें हैं, जो हाईटेक उन्होंने दे रखा हुआ है, पहले अफीम चटाई उन्होंने जियो के नाम से फ्री आपको दिया कि नेटवर्क फ्री है, खूब चलाइए, और अब आप दे लीजिए, उनका महीना भी छब्बीस दिन का होता है, ऐसे तो तीस दिन का होता है, तो लूट मार में वो आ गए हैं और वही से पैसा जो इकट्ठा करते हैं और वही आप लोगों पे लगाते हैं वो।
और अब बढ़ा दिया रिचार्ज भी।
तो उन लोगों का एक साजिश है और उन लोगों ने एक तरह से आप कह लीजिए कि डेकोरेशन के साथ वो वोट लेते हैं।
सर अपोजिशन क्यों खामोश है? जैसे पंद्रह लाख अकाउंट में सभी वेट कर रहे हैं सर, दस साल हो गए हैं।
नहीं, अपोजिशन कोई खामोश नहीं। आप राहुल जी को देखेंगे तो आए दिन वो पार्लियामेंट में अभी उन्होंने पैंतालीस मिनट का जो खूबसूरत भाषण दिया तो वो अंबानी अडानी के खिलाफ था। जो आपका जो सवाल पूछ रहे हैं उसको उन्होंने जवाब दिया था कि जो make in India, made in India जो था, या न्यू इंडिया आप कह रहे थे, तो न्यू इंडिया तो बनाता है गांव का देहात आदमी, जो जहाँ पर शाल, लोई, कंबल, टोपी बुनता था, या यहाँ पे जो लोग और छोटी छोटी को हस्तकला करते थे, वो लोग इंडिया बनाते थे, वो मेक इन इंडिया था। अंबानी अडानी तो मेक इन इंडिया नहीं ना, उन लोगों को इन्होंने मारा है, गिराया है, उन लोगों को लूटा है। आए दिन अगर किसानों के साथ उन्होंने धक्का किया तो उनका यही था कि हम ये ज़मीनें भी इनसे ले लेंगे, खेती भी इनसे छीन लेंगे, ताकि लोग ये लुट जाएं, मर जाएं, डिपेंडेंट हो जाएं उस पर। लेकिन आया कि हिंदुस्तान अब खड़ा होगा। आप पंजाब का आने वाले दिनों में रिजल्ट देखेंगे, या उत्तराखंड में देखेंगे, और यूपी में इनके पैर अब वहाँ से ये भाग रहे हैं, खदेड़ रहे हैं यूपी के लोग वहाँ से। और आने वाले दिनों में हमें हिंदुस्तान के लोगों के अवाम पे जो उनकी जागरूकता है वो फिर से जागेगी, और फिर वो एक तरफ कांग्रेस की तरफ और उन तमाम सेकुलर जमातों की तरफ आएंगे जो इस देश को बढ़ता फूलता और आपस भाईचारे में देखना चाहते हैं।
सर से नए कानून आर्डर पे आर्डर आ रहे हैं सर, अपोजिशन क्यों है खामोश? क्योंकि लोग भी अपोजिशन पे ही डिपेंड है। अगर अपोजिशन खामोश है तो लोगों की तो सुनवाई नहीं होगी। जैसे अब तो आने वाले समय में जो घर हैं लोगों के, मुझे लगता है उनको भी किराया लगाएंगे, जैसे ये कानून ला रहे हैं।
नहीं, सब कुछ लगाएंगे, जो हम लोगों ने बोया हम तो वही काटेंगे ना। जो हमने बोया है, ये बीजेपी का जो सर्वनाश करने वाला बीज हमने यहाँ पे बोया है, तो वही खेती हम लोगों को आएगी। लेकिन और आने वाले दिनों में आंदोलन भी खड़े होंगे, जनमानस में, गली में, कूचे में, घर घर से आवाज़ उठेगी और ये लोग भागेंगे।
Thank you so much sir.
धन्यवाद।